तो आज अपन एक ऐसी personality के बीच में बैठे है जो not only successful investor है बट काफी famous भी है and अगर आज के corrections में देखा जाए तो पहले Warren Buffett के quotes लोग send करते थे आज लोग Vijay Kediya के songs WhatsApp से forward करते है so Vijay भाई जब तीन साल पहले अपन मैं यहीसा ही fireside chat कर रहा था आपसे and वो जो वीडियो था वो YouTube पे अपन अप्लोड किया था आपकी वज़े से मैं भी काफी famous हो गया उसमें तो किंजल को jealous feeling हो गई तो देखो आज बेढ़ गई आपके साथ so starting about the COVID कि कोविड सिच्वेशन में सब के खराब हाल थे business बन सब गर पे बैठा हुए थे market डाउन जा रहा था आपकी क्या situation दी कोविड के टाइम पे सभी बात है कोविड के टाइम जो शुरू हुआ और जो 23 मार्च को मेरे खाल से जो lockdown जो लगा तो वो कभी जिंदगी में कभी देखा नहीं था और शाय सुना भी नहीं था तो वो दो तीन दिन या चार दिन या पाँसद़ Principal दिन हो सकता कि आलत भू खराब ती युरू आपको नीन नहीं आती थी तो इस बॉलकर पे ती-चार दिन बाद में फिर ये समझ में आ गया कि ठीक है जो बचा है वो ही बहुत है जीने के लिए और बाकी क्या है तो वो spiritualism वाला थोड़ा सा दिमाग में आने लग गया था आपने बी बुल मार्केट पे एक सौंग लिखा है सौरी बैर मार्केट पे कुछ दिनों पहले शायद ये मार्केट सिनेरियो देखके आपने बैर मार्केट पे आपने एक सौंग बनाया है तो अभी बुल मार्केट पे कब बनाएंगे बुल मार्केट तो क्या बैर मार्केट जब रखतमोत फुल Earnhpur Market चालू हो गया। उसी Song के अंदर में Bear Market वाली लाइन है उस के अंदर में कि वो अंगर आप भोल सको जो एक भूल रहा हूं कि वो यह बुनना चाहता है मैं चला, मैं चला, मैं चला. दाम, फिर भी मैं चला, मैं बेयर बदनाम, तो ऐसा कुछ बोलना चाहता है, कि तो, कि यह तो opportunity है, और यह इतियास भी यह बात बताता है, data यह बताता है, कि लोगों ना जो wealth कमाई है, वो बेयर market को friend बना गई कमाई है, जिस आदमी ने बेयर market में पैसा लगाया है, वो यह आ में फिर जो भी share लिये गए, फिर जून जुलाई में जो share लिये, वो 2021 तक 10 गुना, 15 गुना, 5 गुना, वो सारे share होगे वो, तो वो wealth जो create होती है, वो bear market में इंवेस्ट करने से होती है, बुल मार्केट में इंवेस्ट करके कोई आदमी पैसा नहीं कमाता है, मैंने एक analogy लि वो बुल मार्केट पैदा करते हैं, ये cycle पूरा चलता है, share बिजार के अंदर में, तो ये तो एक दिन और रात है, वीज़ भाय, as we all know, that July is a season of sale, not in India, but all over Asia, और market अभी 18-19% से down है, और सारे stocks 30-40% से discount में मिल रहे है, तो लोग ये sale से क्यों डरते है, इससे डर रहे है, ये market में जो sale हो रहा है, इससे लोग क्यों भाग रहे है, purchase क्यों नहीं कर रहे है, इसलिए कि वो history से कुछ सीखते नहीं है, हम लोग इतियास से कुछ नहीं सीखते है, जैसे मैंने आपको भी बताया, कि आप देखिए market में, जब जब जब, देखिए ये पूरा जीवन चक्र है, जो market euphoric होगा ना, वो उस market में crisis आएगी, और जिस market में crisis आएगी, वो market वापस euphoric होने वाला है, अभी तक का जो data है वो तो यहीं बताता है, जब तक मैं, जब से मैं share बजार में हूँ, तब तो साब समझी यही data बताता है, लेकिन क्या होता है, वो नए लोग नहीं जमात जाती है, वो उन्होंने दिखावाने ही रहता है, पढ़के कोई सीखना नहीं चाहता है, और बिना मरे स्वर्ग भी आपको नहीं मिलता है, तो सब आदमी अनुबव करके ही सीखना चाहते है, तो लोग यह बात को भूल जाते है, इस बोलकर वो यही ऐसा होता है कि उस समय क किसी को लेने का नहीं है, जब वो डाडी चर्तीवी गाडी में सब को चड़ने का नहीं। तो दस साल भाद पहुता रहा रहा उसके अंदर में ऑढ़ को है शायद मेरे लिए कर दो ऑद को कहीं पहुचा नहीं पनीपा यह तो दस साल उसमें श्ट्रगल भी लगा लेकिन उसके बाद भी जब जिस दिन अहसास हुआ उसके बाद भी trading को पूरा छोड़ने के लिए, आज भी पूरा नहीं छोड़ पाया हूँ, लेकिन इसको implement कर दे के लिए फर्दर दस साल मेरे को लेगे, तो ऐसा नहीं कि जिस दिन आपको ग्यान होगे, उसी दिन मुक्ष पराप्त होता है, ऐसा जरूरी नहीं आपको, वो practice करने भी मेरे को और दस साल लग गए मेरे को. तो आपका कितना percentage overall portfolio का trading में रहेगा? ने ने 0% है अभी तो कोई, ना ना trading का मेरे कोई percentage ही नहीं, मेरा सारा सब long term. वीजे भी आपकी personality जो है, वो smiling personality है, और आपका investment formula भी कुछ smile है, तो आप कुछ बता सकोगे कि वो smile investing formula क्या है? Smile का formula है कि जैसे मैं small cap में और mid cap में invest करता हूं, तो मैंने मेरे लिए जो formula, मेरे लिए ठीक रहा वो है, stands for small in size, क्योंकि मैं छोटी company पकड़ता हूं, और M stands for medium in experience, कि मैं ऐसे management को पकड़ता हूं, कि जिस management को कम से कम 15-20 साल का share, sorry, मतला अपनी company में 15-20 साल का अनुब हुआ है, और 15-20 साल मतला medium in experience, वो इसके लिए कि 15-20 साल में इसने तीन-चार बड़े-बड़े cycle उतार चड़ा होके देख लिए होंगे, तो management smart हो गया होगा, और फिर भी medium in experience मने, अगर समझीए वो आदमी 40 साल से उस industry के अंदर में है, और आज के दिन भी वो small cap है, तो मैं ऐसे shares दे देने में नहीं है उसके product में नहीं है वो चीज़, तो यह होगा medium in experience और दूसरा large in aspiration, large in aspiration मतलब जो management जनल यह देखा गए है कि 100-200-300-500 कोड की company है, वो एक level पे आने के बाद में उनका appetite खतम हो जाता है, उनके fire in the belly खतम हो जाती है उनको, उनको ऐसे लेगना बलगा बहुत ह चलो, तो में मजा करो अभी, तो वो aspiration जब खतम होता है, large in aspiration, वो aspiration खतम हो जाता है, इसका मतलब अगर वो management billionaire नहीं बनेगा, तो हम shareholder millionaire नहीं बनेगा वो shares के अंदर में, तो उसका aspiration बहुत ज़रूरी है, और सबसे important जो है, मैं जो समझता हूँ हो है, E, E stands for extra large market potential, कि उसकी market potential इतनी बड़ी होनी चीए कि 500 क्रोड कंपनी को नापने के लिए 5000 क्रोट पर आगे होना चीए, 5000 क्रोड का potentiality आगे होने चीए, तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि मैं कभी भी pond के crocodile में invest नहीं करता हूँ, मैं समंदर की मचली में invest करता हूँ, जिसके लिए नापने के लिए पूर गलतियों से सीखने वाले हो, तो आपके एक जिंदगी बहुत कम पढ़ने वाली है, तो सबसे हुश्यार आदमी तो यह होता है कि दूसरों की गलतियों से सीखे, साथ-साथ, और अपनी गलती के अलावा दूसरों की गलतियों से सीखे, और शेर बजार के समझना चाहिए, यहां पर कि यह, it's a risky business. यहां पर market will reward you as per your perception. If you will treat it as a gambling, then it will prove a gamble for you. तो यह जो एक अद्डा नहीं है, यह market जो है, यह risky business है, fast business है, तो इसको business किस तरह से, जिस दिन आप लेने लग जाओगे, उस दिन आपका नजरिया market में investment करने का change हो जाएगा. तो सबसे यह है कि यह रातो रात कोड़पती करने बनने का यहां पर चेश्टा मत करो, मेरा एक कोट आद रखनाची कि रोम वोस नोट बिल्ट इन आदे, बट हिरोशिमा और नागासा की वेर डिस्ट्रोइड इन आदे, तो वो शिर्बजार में देखने के लिए मिलता है. So, we'll have Q&A before I ask one question. वीजे में, अभी start-ups का काफी discussion चल रहा है, और हम लोग ने भी first time कुछ start-up का एक discussion यहां पर रखा. इंडिया में कुछ 50,000 start-ups काफी अभी new form हुए है, 100 unicorns we have achieved and we are the third largest in the globe. आप भी start-ups पर कुछ investment कर रहे हैं, तो एक तो आप क्या देखके investment कर रहे हैं और what is your message for the investors, कि उन्होंने क्या देखना चाहिए अगर start-ups में, अगर उनको investment करना है तो. ने start-ups के लिए अगर मेरे को salah देनी होगी तो मैं बोलूँगा अभी जो उन्होंने पुनिट जी ने दिया था, उनकी बास सुनना चाहिए, मैं तो उसमें बच्चा हूँ, मैंने तो इसमें अभी किया, मैंने 14-15 investment किया है, मैंने और लेकिन मोटा-मोटी में वही देखता हूँ, जो मैं सेकेंटरी मार्केट में देखता हूँ, उसमें मैं यह देखता हूँ, एक्ष्रा लार्ज पोटेंशिल, जो समाइल का इज जो है, उसके पास नापने के लिए समंदर है गे नहीं, तो वो देखना पड़ता है उसके अंदर में, और वो क्या चीज़ डिस्रप्ट करता हूँ, जो दो-चार डायलोग में नहीं लोगों से सीखा हूँ, कि हाँ वो डिस्रप्ट क्या कर रहा हूँ, वो नया चीज क्या कर रहा हूँ, और अपकोर्स इसमें भी वो प्रोमोटर है या जो टीम है, वो सबसे ज़्याद है इंपोर्टेंट है, management, management, वो Vidya Balan बोलती है, जिन्दगे में तीन चीज बहुत जरूरी, entertainment, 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 मैं बलतो, शिर्वजार में इन्वेस्टमेंट के लिए तीन चीज जरूरी है, management, management, management. तो- बारत बाई बाई जस्ट सेट अबाद एट मैंजमेंट. तो इसलिए उसमें भी फॉर्मूला वोही लागू होता है, जो इसमें लागू होता है. So we can have questions from the audience, please. Yeah, this side. नमस्कार विजाई जी. नमस्कार सर्श. सर आप से question ये है कि अभी ज़्यादतर investor उन्हें अभी दो-तीन साल पहले ही पैसा invest करना चालू किया है, इंडिया के अंदर. और उन्होंने जोद्यों जिसने भी दो-तीन साल पहले चालू किया है, उन्होंने अपनी करीबन 40 तका, 50 तका मुड़ी साफ कर दी है. तो अब इस condition में क्या उसको market में पैसा और लगा के average करना चीए या सान्ती से बैठ जाना चीए? अब की क्या राए है? और mutual fund के बारे में भी फ्लीज थोड़ा सा बता है, कि direct equity में करना चीए है, mutual fund में करना चीए है. प्लीज. सर, मेरी limited buddhi से, ने, सर, बेठिए प्लीजा. मेरी limited buddhi से मेरे को यह समझ में आता है, और मैंने कई बारे TV पर यह बात बोला है, कि अगर मैं कई CB का president या जो भी chief अगर बन गया, तो मैं किसी भी आदमी को direct investment करने नहीं दूँगा शेर वजार के अंदर में. क्या बारते हैं, तो हमारे business बढ़ जाएंगे फिर. हमारे business बढ़ जाएंगे फिर. हमारे business बढ़ जाएंगे फिर. मैं ये तो ऐसे ही बोला हूँ, मैं उनको investment नहीं कर दूँगा शेर वजार के अंदर में. यहाँ पर success rate आपको मालूब होना चाहिए, आपने खुद बोला कि 40-50 तका मोड़ी साफ हो गया, आप कितनी बड़ी बात बोल रहे हैं, आप समझने के चेश्टा है किजी आप, उसके बात भी आप बोल रहे हैं, मैं average करूँगा, इसका मतलब आप नहीं समझ रहे हैं, सर, नहीं आदमी के लिए समझना मुश्किल है, हम लोगों ने पूरी जिंदगी यहाँ पर गुजार दिये, और जब तक वो solution, answer जानते हैं, तब तक वो बलते हैं, जिंदगी question paper change कर देती है, वोई share बजार है सर, यहाँ पर, यहाँ पर रोज नहीं आयाम पैदा होते हैं, यहाँ पर, आप इनको समझ नहीं सकते हो, और इसके लिए, जो मैं यहाँ पर समझाओं सर, यहाँ पर success के लिए, पढ़ाई important नहीं है, मैं important है, मेरा एक quote है सर, no academic degree can get you success in stock market, stock market में success होने के लिए, सबसे important चीज मेरी ख्याल से है, अनुभाव, experience, और जब तक आप यहाँ पर गिरेंगे नहीं, जब तक आपने bear market नहीं देखा है, जब तक आपने रातों के नींद नहीं खोई है, तब तक आप यहाँ पर सफल नहीं हो सकते हो, यह ब्रह्मवाक की है मेरे ख्याल से, जो मैं समझता हूँ, यह लिखावा है, आप कभी भी इसको आप टेश्ट कीजिएगा इन चीज़ों को, तो नया आदमी जो आता है ना सर, आप सपने देखकर शेर बजार में मत आईए, आपको लगता कि माँगा तोड़ दूँगा, फोड़ दूँगा, आरे मैं अरभपती बन जाओंगा, कोड़पती बन जाओंगा, इसको जीत लूँगा, उसको जीत लूँगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता है साब, यह राजकपूर की पिक्चर नहीं है, साब mutual fund से, और mutual fund से शुरुआत कीजिए, और फिर आप अपने आपको तोलते रहिए, पहले mock trading कीजिए, या mock investment कीजिए, या अपना ग्यान बढ़ाईए, तीन-चार साल-पांस साल आप लगाईए शेर बजार के अंदर में, उसके बाद में फिर, आस्ते आस्ते आप उसको, वो करने की चेश्टा कीजिए, डारेक इंवेश्टमेंट करने की चेश्टा कीजिए, पहला बात, दूसरी आपका बात का जवाब, इसका उत्तर मेरे पास बेनी है सर, कि अवरेज करना चाहिए, या क्या करना चाहिए, क्योंकि जो हम शेयर में बात करते हैं, तो हम पांच जार स्क्रिप की बात करते हैं. मेरा एक कोट है सर कि there is large cap, there is mid cap, there is small cap, there is another cap which is called bhangaar cap. तो भंगार के पिए नंजर शेयर जो लिष्टेट है उसमें सब 90% शेयर भंगार केप हैं सब अगर पांच जर लिष्टेट है तो चारहियार बंगार केप है और जो नए आदमी आते हैं, वो उन्हीं बंगार कैप में इंवेस्ट करते हैं, कि मेरे को 5 रुपया वाला शीर बता, 50 रुपया वाला शीर बता, वो चोर मैनेजमेंट के पास ही जाएंगे उनको, उनको मालमनी वही अट्रेक्ट करता है उनको, कि शायर इसी में मेरा करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो इसका मेरे को एक जैनरीक उत्तर नहीं है, कि नहीं आप अभी आप आप अवरेज कर लिए, मालूम नहीं आपके पास में कौन सा शेर से, तो वो शेर टूशेर डिपेंड करता है, एक थंबरूल ऐसा है, कि जो भी मार्केट अगर उप यह जो हाई पी था यह जो फोरिया था, वो एड़ेश्ट हुआ है, वैसा शेर अच्छा करना चाहिए, यह थंबरूल है सर, लेकिन यह बड़ा वेग आंसर है इसका, तो यह स्क्रिप्ट तो इसक्रिप्ट डिपेंड करता है, बेटर आप किसी कंसल्टेंट की सला ले सर, यह मैएक प्लिस, तो यह थे समय बड़ेश्ट है, यह बना चाहिए, यह मैएक प्लिस, यह थे समय नें मेवल चौक सी, नौट फ्रम गितान जली, नहीं सर वह तो फिर लेंडन में मिलते हैं या फिर आप सर मेरा क्विस्टन है था रिसंटली आपने एक इंटर्व्यू में टीवी मीडिया पर बोला था कि beer market is getting compressed and bull market बड़ा होता जाता है यानि bigger बनता जाता है तो उस पे आप थोड़ा कुछ फुर्फुल डीटर्स दे सके तो सर मेरे को ऐसा लगा और देखिए मेरा जो भी है जो सामने देखा है उससे जो समझ में आया वो मापके साथ में शेयर कर रहा हूं आप लोग कोई मालू मैं कोई ज्यादा पड़ा लिखा नहीं जैसे शंकर भाई-जी है बर्सर आ है आप लोग को भी अच्छी तरह मालूम ह तो मैंने जो यह समझ में आया है कि बैठिये सब आप, 2003 के पहले शेयर बाजार के अंदर में जो भी बुल मार्केट और बेर मार्केट होते थे उसमें बुल मार्केट छोटे बढ़े होते थे 2003 के बाद में ड्रेमेटिक चेंज हुआ, इस्ट्रक्शल चेंज हुआ, बुल मार्केट के अंदर में, और पहली बार मैंने तो मेरी जिंदगी में देखा, जो इतियास पड़ा है, कि बुल मार्केट चला पांस साल, 2003 से लेकर 2007 तक याठ तक, जो भी आठ मार्केट चला होगा वो लंबा बुल मार्केट चला, और इतनी बड़ी क्राइसिस आई कि लिमन बिजस की जो क्राइसिस है, वो हिस्ट्री में लिखी जाएगी, गॉल्डन वर्ड्स के अंदर में, इतनी बड़ी इंडिया में, पुरे वल्डवाइट क्राइसिस आई, नो महिने के अंदर में खतम हो गया, मने टॉप जो बॉटम बनार वहां से जो मार्केट रिवाइब हुआ, वो नो महिने में हो गया, उसके बाद में भी आप ये समझेए कि कोवीट की आप सोचीए, कोवीट से बड़ा क्या हो सकता है, सेंचूरी की सबसे बड़ी तराजदी थी, वो बेयर मार्क कि ये बुल मार्केट नहीं है, 2000, लोग बोलते है, 14 से चालूब है, लेकिन आपको सब को मालूम होगा है, आप या वापस जाकर अपना डेटा देटा देखिए, 2008 से 14 के बीच में भी ऐसे से शेर्ट हैं, जो 20 गुना, 30 गुना, 50 गुना होए हैं, जो कि टेकनिकल डेटा के हिसाब से उसको बुल मार्केट नहीं बोला जाता है, उसके अंदर में भी 50-50 गुना शेर्स हुए हैं, तो कहने का मत्त है, ये बड़ा complicated matter है, तो मेरे ख्याल से मेरे को ये लग रहा है कि जो इतनी बड़ी-बड़ी crisis दुनिया ने देखी और 9 महिने के अंदर में बुल बे ये market, लेकिन उसके बाद भी कुछ शेर्स बढ़ते रहें, लेकिन मार्स तक, अप्रिल, जून तक आगर आप देखेंगे, जो ऐसे, जैसे हम लोग बात किये भी, कि कई meet cap है, जो ओलेडी 50 टका, 60 टका, 70 टका, मार्स तक डाउन हो चुके थे, मार्स 2022 तक डाउन हो गए हैं ये सब तो यहां का, ये सब तो चलता रहेगा, मेरे खाल से उसमें मैं तो इतना ज़्यादा दिमाग ने लगाता हूँ, मेरे सारे स्ट्रक्चर, शेर्स के इसी तरीके से हैं, कि bear markets are shorter and bull markets are becoming longer. क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। मेरा आपसे प्रस्नाई है कि cotton textile manufacturing में आप extra large opportunity देखते है going forward future में, Indian cotton textile. मेरे लिए बुलना थोड़ा मुश्किल है, क्या क्या इनका आज तक खिला समझ मी नहीं है, मालूपने यह बीस-ती साल में तो कुछ की यह नहीं है, और यह भी कभी cotton मार देता है। अब एक चीर मैंने समझी है sir, अगर आप direct investing करते है न, जिस भी sector के अंदर में बहुत सारे moving parts हो, ज्यादा moving parts हो, उसके अंदर में हमारे चोटे investor को पकड़ना बहुत मश्किल होता है। जिसमें बहुत सारे moving parts हो, जिसके अंदर में, जैसे cotton textile का है समझी है, या समझी है अपने metal के sector है, अब श्टील में कभी iron ore मार देता है, कभी cooking coal मार देता है, कभी China मार देता है, कभी Brazil मार देता है, कभी कौन इनको आकर कोई भी आगर इनको तक्तर मार देता है, वैसे यह cotton textile कभी है सर, मालूम नहीं कभी Europe का कोटा, कभी Vietnam, Thailand, China, कभी cotton price, अभी all time high चल रहे है, तो मेरे लिए इनको बोलना मुश्किल है सर, मैंने एक investment किया ता छोटा, Ambi का cotton, अगर शायद आप उसके लिए बोल रहे होंगे तो, तो वो लेने के बाद में मेरे को बहुत बड़िया रिटन दिया सर, 40-50 तका नीची है मेरे लिएवे भाव से, तो इस बुलकर अभी मैं उसको, तो पैसा इतना गवाया, मजा आ गया, अभी मुझा ले रहा हूं सर उसका में, तो इनको मेरे को इसकी idea नहीं है, content text लाए, जिस पे जादा moving parts नहीं करने का सर, simple, simple theory बहुत मिलती अभी एशिर बजार के निदर, बॉट इवनिंग सर, I want to ask one question, आपका biggest mistake, यानि company-wise नहीं, investing mistake, आप जो every time ध्यान रखते हो कि यह मेरे से mistake नहीं होना चीए, यह company selection करने में, वो क्या है, और दूसरी चीज़ कि आप जैसे कितना stop loss लगाते हो, जैसे मेरे इतना loss हो गया, अब लेकिन ये इतना, अभी मैं निकाल लो यहां से और दूसरी company में लगा दो, कहां तक आप admit कर सकते हो, 15, 20, 50, 40%, कहां तक? देखिये सर, मैं ऐसा मानता हूँ, और मैं ऐसा करता हूँ, मैं investment में कभी भी में stop loss नहीं लगाता हूँ, investment के अंदर में, तो कि हो सकता है, शायद मेरे quantity जादा हो इसके लिए, मेरे खाल से जो stop loss की जो theory है, वो trading में होने चाहिए, investment में नहीं होने चाहिए, कई लोग है, कई मेरे मित्र हैं, जो fund manage करते हैं, वो बोलते हैं, जब 20% या 30% गिर जाता है, मैं तो base देता हूँ, तो मैं तो बोलता हूँ, जब तू base ता मैं लेने के लिए आ जाता हूँ, मैं तो sir, investment में किस तरह से आप stop loss लगाएंगे, मेरे को ये गणिस समझ में नहीं आता है, मेरे को, तो trading के अंदर में stop loss लगाना चाहिए, ये पहला बात, first question क्या था, मैं भूल गया आपका, आपका ये जैसे investing mistake, investing mistake, जैसा mistake, कोई company select करते हैं तो आपका जो पहले कोई mistake हुआ है, जैसे, mistake हुआ है, yes, क्यो आप rectify करते हो every time, investing mistake, investing mistake, मिस्टेक तो होती रहती है, यार, मिस्टेक से तो मतलम नहीं है, मिस्टेक वो थी जिससे आपको सीखते नहीं हो, क्योंकि पैसा तो देना इपड़ता है यहाँ बराबर, तो मिरे काल से, मिस्टेक तो हम सीखते ही रहते हैं, अपने आपको refine करते ही रहते हैं, ठीक है, वो तो पहले जब मैं पैदा हुआ तो मैं आपको राजश्क्रना समझता था, फिर माच्छे कुमार समझने लग गया, अभी मैं रन्भीर सिंग समझने लगता हूं अपने आपको, तो मैं अग्धिस्टेक की और आगे मैं इस तो नहीं दरा हूं, अगर इंका प्षच्छन यही मचवाब दे पाए हूं. यस, यस, perfect. We can have one last question. एक middle-class investor के लिए आपके एपके इसाब से आइडल असोट ऐसेट अलोकेशन किस परचेंटेज में होना चाहिए? मिड मिड इन्वेस्टर की सबसे आपके सबसे क्या investment theory होनी चाहिए, राइट? क्या asset allocation होना? Sir asset allocation का ऐसा है सबसे आपकी अपने खुद की risk लिखिये sir, mera a quote है, Stock market में पैसे से पैसा नहीं कमाया जाता है, जो आदमें सोसे ने स्टॉक मार्केट में पैसा सर पैसा कमाया जाता है, वो गलत बोलते हैं, पैसा तो ज़रूद है है, कैपिटल तो आपको चाहिएगा, मैंने यहां पर लोगों को देखा कि पांच लाग से लोग 500 कोट रुपया कमा सकते हैं, और 500 कोट रुपया वालों को भी बैने यहां पर फेल होते वे देखा हैं, इसका मतलब पैसे से कभी कमाने के चेश्टा मत कीजिए, तो इसका कारण क्या है सर, कि आपकी mental जो कैपेसिट करते हैं, लोग अपने खुद की mental capacity समझ नहीं पाते हैं, अगर मैं जिम में जाकर पचास किलो का अगर कोई डंबल उठा रहा हूं, आप मेरो को देखकर अगर पचास किलो का डंबल उठाएंगे तो हो सकता है, शायद आपको वो सूट नहीं करें आपको, आपको समझना है कि आप 15 किलो अज शुड़वात करता हूं, और आस्ते आस्ते में 15 किलो का 20 करूंगा, 20 का 25 करूंगा, फिर 500 किलो भी उठा सकता हूं, लोग ऐसा नहीं करते हैं, इमिटेट करते हैं, लोगों को खाली कोपी करना चाहते हैं कि उसने 5 लाग शेर ले लिया तो मैं भी 5 लाग शेर ले ले लेता हूं, तो वो पांचलाग शेर लेंगे, वो पैनी स्टोक वाला शेर लेंगे, क्योंकि उनको क्वांटिटी चाहिए, कि मेरे दीमेट में 5 लाग शेर एक कंपनी का मेरे, तो मतलब ये ऐसा डेलोकेशन आपको खुद को समझना है सर, कि आपका माइंड कहा तक वो वजन उठा सकता है, जहां तक आपको रात को नहीं आ रही है, जब तक जाकर बीबी से जगडा नहीं कर रहे हैं, बच्चे को थपट नहीं मार रहे हैं, तब तक आप सही लाइन में जा रहे हैं, लेकिन तब मॉमेंट अगर आपका माइंड चेंज हो गया, आपका दब तक शेर बजार में वो ही पैसा ना चाहिए, जो पैसा आपको कम से कम दो-तीन साल नहीं चाहिए, अगर आप ये सोच कर इनवेशच करते हैं कि मा आज इनवेश्च करू यह पैसा मैं टीन मेने बाद ले लूँगा यह ओछ जह मेने बाद लूँगा तो आप गलत कर र वन फाइनल कुस्टिन बिफोर वी हव थे नेक्स रपिट फैरों हलो सार मेरा नाम दर्सन है जब भी ये कोविड आया था तब मार्केट बहुत जली से गिर गया था फिर तुरंट वी सेप रिकवरी भी देखने को मिली थी ये दूसरी बार भी ऐसा हुआ यूकरेन क्राइसिस आया मार्केट गीर गया और तुरंट उपर भी आ गया stock के भाव भी गिर गए थे और stock के भाव जली से उपर आ गए पर इस बार market कैसर आये nifty इतना नहीं गिर रहा है पर stock के price आप देख रहे हैं तो 50-60% सारे stock में से निकल गए market जली से उपर तो आ जाएगा nifty नया high भी बना देगा क्या स्टॉक के प्राइस फीर से उपर आ सकेंगे इतने जली देखिए सर ऐसा है पहला बात तो अब यह समझ लीजिए कि मैं ऐसा मानता हूं कि जो निफ्टी जो है यह डिसेप्टिव है यह आपको निफ्टी आपको सही शेर बजार का सही इंडिकेशन नहीं देता है निफ् पोर्टफॉलियो गलता या सही है जो आप निफ्टी की बात कर रहे है कि जो निफ्टी पहले वी शेप विक्ट्री आई थी अगर आप अगर आप यह देखेंगे कि नीचे से इंडेक्स हुआ डबल लेकिन मिटकेप में शेर जो मैंने थोड़ी देर पहले बोला वो फाइ से शाब टका, साट्र टका, साथ टका गरिचुके हैं जरेड़ी, मैक्सिम्मम शेर से तो इनका कभी भी आपस के अंदर में को रिलेशन नहीं है तो कभी भी निफ्टी को अपने मिड़ के इंवेश्मेंट से आपने इंवेश्मेंट से आपको तुल्ला नहीं करना चाहिए निफ्टी के एक चाल अलग है, जैसे आप पिक्चर देख रही है, कतरीना कैप की बोले, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, पर अल्टीमेटी दो भावी जो गर पे है, उसी आपको काम लेने काहसा है, तो आप काइंडली उसको देखकर, घर में आकर फिर आप डांस मत है कि आँ खाला चस्मा चड़ गया रहे हो, तो यह दोनों अलग अलग चीज है, वो ग्लेमरस है और यह हकिकत है. So, Vijay बाई, we'll have a rapid fire round. The last will be rapid fire round. One line answer. Yeah, one line answer. Describe yourself in a word. Describe yourself in a word. मेरे को, मैं अपने आपको. Hindi में बोले तो, योदा, Lovely. Are you a early morning or a late night person? Late night, लेकिन सोता हूं बारवजे उड़ अड़ जाता हूं साड़े साथ बजे, अभी उसको क्यों बले. What is the personal smile formula of Vijay Kedya? Personal smile formula? जो मिल गया उसी को मुकदर समझ लिया, जो खो गया में उसको बुलाता चला गया, में जिन्दगी का साथ निभाता चला गया, अर फिक्र को दुवे बोडाता चला गया. You are driving a car. And besides you is Deepika Padukone. Which song you will sing? Gana Kone काएगा. Kamal है यार. Oh, Mita Bacchal का टैलोगी आता है, मुपथ की, इसमें भी घठा. You are at present vibes at this conference. At present? Vibes. At this conference. Vibes vibes. आपके अभी के vibes क्या है, conference के? Wife की vibes? Vibes. क्या चीज़ की vibes की? ये conference के. Conference के लिए vibes क्या है? और वो तो मैंने पोलो बोला, तेरी प्यारी प्यारी सूरत को किसी की नज़ना लगे चश्मे बद्दूर. तो मैंने पहले ही बोला मैंना. What is your favorite? Tea, coffee or wine? सुवर्टी, शाम का वाइन. Are you fine? लेकर यापर, sorry sir, माप करना, प्रभू sir, तोड़ा लिबर्टी ले रहा हूं sir. मैडम, sorry. Three things that no one knows about you. Three things? Yeah. Three things nobody knows, three things? अच्छा, ने एक तो ये कि लोग ऐसा सवस्ते है, मैं स्वाइल करता हूं, मेरे को गुस्सा बहुत आता है. तो मैं आपको बना मत रूंतर है तो तो से शाड़ा लो तो पॉछा आई तो थो मैं अपने आपको वह आ दो अपने आपको आपने वह दो नहीं है नवाने फाइटर अमच्छ को लंगा ने रे बिश्ब दू लेकिन अप सूट रिवेंज वाला अभी जीत के छोड़ दो तो म मैं revengeful हूँ by nature, लेकिन अभी मन में ऐसा हो गया कि आ रिवेंज लिया, लेकिन रिवेंज का मोका आया, तो छोड़ दिया उसको, तो ये एक nature है, तीसरा तो ध्यान नहीं होता है, अभी बता नहीं सकता हूँ, बाद में बता हूंगा आपको मैं। Right now, according to you, which is an elite platform for PMS investors? Which is that? Elite, elite platform, elite platform for PMS investors. For PMS investors? Aray, जिसका नमक खाया, वही, मेता! और Pratik भाई ने बोला, पुछने का जोरती नहीं है, दोस्त. Thank you, sir, you made us happy. Heavy best है, बताओ, इतना बढ़िया प्रोग्राम, इतना सब आप करते हो, सब चारु तरफ नाम आपका, बोट बढ़िया. Thank you, thank you, sir. Close your eyes. I will tell you two names. Tell me, whom did you picture eyes? Radhakrishna Damani और Madhuri Dixit. Everybody knows the answer. Lekin मैं, of course, Madhuri Dixit, लेकिन बीमार लग रही है. उसके बाजू में को डॉक्टर बैठा है, वो कोन है, यार. ने-ने, डॉक्टर ने-ने. That was expected answer, sir. What is your all-time blessing mantra for us and all? Vijayi Bhaba. Thank you, thank you. Thank you, Vijayi Bhai, so much for such a wonderful answers. एक खाली, एक शार लाइन पढ़का सुना देता हूँ. Yes, yes, please, please. Time नहीं है, मैं एक बात खाली आपको लाश्ट बोलना जाता हूँ, जो लिख के लाया हूँ, और यह मैंने, एक कवीता बनाई थी, एक एड़े मेना पहले, वो मैं खाली आपको बोलना चाहरा हूँ. जैसे अक्सर लोग पुछते हैं, बूल मार्केट है कि Bear Market है कौनसा मार्केट है, तो उस पर मैंने एक कवीता बनाई, कि हमको shared sales को पुछते हैं, के भईया, तुम कौनसा मार्केट है हूप, पोलना मार्केट है. पिसे एसो टाटा मोटर नयायाम बनाते हैं प communion ऐस से मिंखा गया था अब आधर वांई इसे शिएर से कोई रेफ़ेंस यह मतलब नहीं है नाम बदल कर थीम बदल कर भेश बदल कर आते हो मैं तो वहीं तिका रहता हूं तुम गायब हो जाते हो शेर बजार बलता अपने लोगों के यह बात प्लाइट फॉर्म के नाम पे तुमने लाया कैसा है भूचाल कुछ लोगों की जेब भरी और लाखों लोग हुए कंगाल सीख नहीं पाते गलती से दोहराते हो वही अरबार अपने ही त समझो मुझको एक व्यापार समझो मुझको एक व्यापार थैंक यू थैंक यू इजे बाई